देखिए एक एग्जाम्पल है, ज़रा समझिएगा। ये कह रहा है find the equation of cone with vertex 0 0 0। आपके टॉपिक से मिलता जुलता है, जिसका वर्टेक्स ओरिजिन हो and passing through this circle, this and this, ये दो इक्वेशन लिखा हुआ है। ठीक है, ज़रा समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा टेक्निकल है। अभी हमने कहा कि कोई भी सेकेंड डिग्री का होमोजीनियस इक्वेशन कोन को रिप्रेजेंट करता है जिसका वर्टेक्स 0 0 0 होता है। ये हमने कहा ना, कोई भी सेकेंड डिग्री का इक्वेशन रिप्रेजेंट करता है कोन को जिसका वर्टेक्स 0 0 0 है। ठीक है, और कोन का मतलब जो गाइडिंग कर्व है उसका इक्वेशन दिया हुआ है। तो हमें इन दोनों की मदद से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी पड़ेगी। अब चूंकि आपके सिलेबस में वो पार्ट हट गया है ना, 11th class में इस बेस को हम पढ़ते हुए आए हैं, नहीं हम अपने ज़माने में पढ़ते हुए आए हैं, आपके यहाँ तो हल्का फुल्का हो गया, अब तो और हल्का फुल्का हो गया। अब तो इंटर में लड़का गया है, सेरेलैक खिला के बड़ा कर रहे हैं, बेटा सेरेलैक खाओ, ये हाँ मुँह धो लो, दांत लगा तो नहीं, नहीं खुला कर लो, हाँ सो जाओ। इस प्रकार से इंटर का लड़का न्यू बॉर्न बेबी बना रहे हैं। और जैसे वो इंटर पास करता है, जब IT आता है तो IT वाले हाथी दांत लिए पड़े हैं, बेटा ये काटो इसको जरा दांत से, साला सेरेलैक खा करके आया हुआ है, कहाँ से हाथी दांत तोड़ेगा। हम लोगों को अच्छा अच्छे से भुट्टा खिलाना शुरू कर देते थे, ये भुट्टा खाओ, अब दांत नहीं है तो इधर से खाओ, इधर मसूड़े इतने मजबूत कर देते थे कि दांत ना भी हो तब भी उतना काम कर लेगा। जरा करते क्या है, हम इस इक्वेशन की मदद से इसको सेकेंड डिग्री बना दें, क्वाड्रेटिक बना दें। अच्छा, चूंकि जीरो यहाँ पर आ रहा है या यहाँ कोई कांस्टेंट टर्म नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, होमोजीनियस भी हो जाएगा। तो जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी वही कोन की इक्वेशन हो जाएगी। अब कैसे हम बनाएं बता समझिएगा। हम इस इक्वेशन की मदद से इसको क्वाड्रेटिक बना रहे हैं, जरा देखिएगा। Equation 3, equation 2 can be written as, क्या मैं इसको x minus y plus z upon 2 बराबर 1 लिख सकता हूँ? लिख सकता हूँ। ये इक्वेशन हमने बना दी, 2 का ही एक पार्ट बना दिया, इसको 2a मान लिया हमने, ठीक है, 2 का ही ये पार्ट है ना। अब हम क्या करेंगे, इस 2a जो इक्वेशन आई है ना, इसकी मदद से इक्वेशन 1 को होमोजेनियस बनाते हैं सेकेंड डिग्री का। Making equation 1 homogeneous with the help of equation 2a। कैसे करेंगे जरा समझिएगा।
देखो ध्यान से, ये एक्स स्क्वायर 2 डिग्री का है, वाई स्क्वायर 2 डिग्री का है, जेड स्क्वायर 2 डिग्री का है, एक्स कितने डिग्री का है, 1 डिग्री का है। अच्छा, क्या इसको x into 1 कर सकते हैं? अच्छा, ये कितने डिग्री का है, 1 डिग्री का है, और ये कितने डिग्री का है, 1 डिग्री का है। तो अगर इसमें x minus y plus z upon 2 से मल्टीप्लाई कर दो तो 1 degree multiplied by 1 degree 2 degree हो गया। मल्टीप्लाई किया जा सकता है, क्यों भाई, ये x into 1 ही तो लिखा हुआ है,
एक्स स्क्वायर हो जाएगा।
वो तो बाद में होगा ना, अब 2 डिग्री हो गया ना, ये x into 1 लिखा ये है और 1 जगह रखा जा सकता है, तो रख दिया हमने। माइनस 2y, y भी 1 डिग्री का है, तो उसमें भी हमने क्या किया, x minus y plus z upon 2 से मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप कहेंगे भाई मल्टीप्लाई करोगे तो डिवाइड भी करना पड़ेगा, अरे भाई हम तो 1 की जगह लिख रहे हैं ना, तो 1 जगह तो लिखा जा सकता है। प्लस 3z, और इस भी 1 जगह क्या लिखेंगे, x minus y plus z upon 2 बराबर 0। अगर यहाँ पर प्लस 7 भी होता, कांस्टेंट भी होता, तो फिर हम क्या करते, इसका स्क्वायर करना पड़ता। भाई 7 को 7 इंटू 1 लिख सकते हैं, और 1 की जगह इसका स्क्वायर भी लिखा जा सकता है, क्योंकि 1 का स्क्वायर भी 1 होता है, ठीक है। अगर वो कांस्टेंट होता तो ऐसा भी लिखना पड़ता हमको। बस वो गई इक्वेशन। अब देखो 2 ले लो एलसीएम, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका 2x square plus 2y square plus 2z square plus x को अंदर ले जाओ, x square minus x y plus x z। हमने 2 एलसीएम लिया है इसलिए 2 कटेगा नहीं, ध्यान रखिएगा। 2 एलसीएम लिया है क्योंकि यहाँ पे 2, अब यहाँ 2 अपान में रहता, यहाँ काट देते, यहाँ रहता तो दिक्कत होती ना, तो हमने इसको भी नहीं काटा। 2y को अंदर ले जाओ, कैलकुलेशन गड़बड़ ना हो, 2xy plus 2y square minus 2yz plus 3xz minus 3xzyz plus 3z square बराबर 0। अच्छा, अपान का जो 2 है वो जाके उधर 0 हो गया है। अब थोड़ा कैलकुलेट कर लिया जाए। देखो 2x square plus x square 3x square और कहीं है तो आ गया आपका 3x square plus 2y square plus 2y square plus 4y square. Calculation गड़बड़ ना हो, होगा तो तुम्हारी गलती है। प्लस 2z square है
ये 2y square के बगल में,
क्या ये
उधर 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 2y square,
ये 2y इसको अंदर ले गए तो माइनस का हो जाएगा 2xy और minus minus plus 2y square और minus minus 2yz, yz है ये, अच्छा गंदा लिखा हुआ था, लोग गड़बड़ा दियो। 2z square plus 3z square यानी प्लस का 5z square. जरा xy देखो, माइनस का xy और कहीं है और माइनस का 2xy तो माइनस का 3xy। yz देखो, माइनस का 2yz minus का 3yz minus का 5yz। xz देखो, प्लस का xz plus का 3xz plus का 4xz बराबर 0। एक बार चेक कर लेते हैं, कुछ कॉमन भी दिख रहा है क्या? इक्वेशन तो अजीब टाइप की हमारी है, ये तो चेंज आ रही है। अच्छा, हमने इक्वेशन गलत लिखा है, चलो कोई दिक्कत नहीं, हमने वहाँ -4 भी था क्वेश्चन में, क्वेश्चन में -4 भी था, छोड़िए हमारा नया इक्वेशन है, क्या दिक्कत है। वहाँ -4 था, हमने लिखा नहीं, पता नहीं कहाँ दिमाग था, चश्मा तो लगाए थे। तो ये आपकी homogeneous equation of second degree है, होमोजीनियस इक्वेशन सेकंड डिग्री है, जिसका मतलब ये रिप्रेजेंट अ कोन। लिखिए as it is a homogeneous equation of second degree so it represent a cone, so it represent a cone. समझ में आ गया? तो ये कोन को, अच्छा अब आपका क्वेश्चन अगर शॉर्ट बनेगा तो कैसे बनेगा, वो एक इक्वेशन दे देंगे सेकंड डिग्री का होमोजीनियस, और आप कहेंगे ये किस कर्व को रिप्रेजेंट करता है, समझे, एक कोन को करता है जिसका वर्टेक्स 0 0 है। एक सेकंड डिग्री का इक्वेशन दे दिया होमोजीनियस, अब कोई भी तो देंगे, ठीक है, तो वो कहेंगे ये किस कर्व को रिप्रेजेंट करता है, तो आप फर्क देखिए it is homogeneous in cone, ये होमोजीनियस इक्वेशन है क्वाड्रेटिक में, इसलिए ये कोन को रिप्रेजेंट कर देगा जिसका वर्टेक्स ओरिजिन होगा, ठीक है। तो ये एक क्वेश्चन हो गया जाकर के।
निकालने को।